नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Success Junction एक कदम सफलता की ओर में। और हम लेकर के आए आपके लिए history के ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपका दिमाग चकरा सकते हैं। जी हाँ, यहाँ पर हम आपके लिए 10 ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर के आए हैं जो यूपीएससी, MPPCS और mp police, साथ ही साथ डिफेंस के एग्जाम यानी कि एनडीए में आए हुए हैं। तो ये प्रश्न आपके लिए महत्वपूर्ण होंगे। देखिए आप इनमें से कितने प्रश्नों को हल कर पाते हैं और ये कुछ ऐसे प्रश्न हैं जो एग्जाम का जो स्तर होता है उसको ऊपर उठाने का कार्य करते हैं। तो आइए चलते हैं बिना समय गवाए हुए पहले प्रश्न की ओर। तो पहला प्रश्न है, गौतम बुद्ध ने अपने जीवन की अंतिम वर्षा ऋतु कहां पर बिताई थी? यह आपसे पूछा गया है। ऑप्शन ए है श्रावस्ती में, ऑप्शन बी है वैशाली में, ऑप्शन सी है कुशीनगर में और ऑप्शन डी है सारनाथ में। uppcs 2020 के प्री में यह सवाल आया हुआ था। तो आइए इसका आंसर देखते हैं, फिर आपको हम इसके बारे में जानकारी देते हैं। तो ये आ गया इसका आंसर। इसका आंसर है बी, यानी कि वैशाली में जो है गौतम बुद्ध ने अपने जीवन की अंतिम वर्षा ऋतु बिताई थी। अब ये चीज़ें पता कैसे चलती हैं, ऐसा कौन सा ग्रंथ है जिसके माध्यम से हमें ये जानकारी मिलती है कि गौतम बुद्ध ने अपने जीवन की अंतिम वर्षा ऋतु यहाँ पर वैशाली में मनाई थी। आइए देखते हैं। तो देखिए, महापरिनिर्वाण सूक्त से उनके जीवन के विभिन्न आयामों एवं कालक्रमों का निर्धारण किया जाता है। तो आपसे पूछा जा सकता है, एक प्रश्न यहाँ से और बन गया आपके लिए कि कौन से सूक्त से यहाँ पर गौतम बुद्ध के जीवन के कालक्रम एवं आयामों का निर्धारण किया जाता है। तो महापरिनिर्वाण जो सूक्त है उसमें बताया गया है कि गौतम बुद्ध ने जो है अपने जीवन की अंतिम वर्षा ऋतु जो है वो वैशाली में ही संपन्न की थी। तो ये महत्वपूर्ण प्रश्न था, uppcs में आया हुआ है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। आपको 10 बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न आपको देखने को मिलने वाले हैं। अगला प्रश्न है, जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर कौन थे? ऑप्शन ए है पार्श्वनाथ, ऑप्शन बी है महावीर स्वामी, ऑप्शन सी है ऋषभदेव और ऑप्शन डी है चेतक। MPPCS मेंस 2016 में लिखने के लिए आया था इसके बारे में, तो वहां से हम यह प्रश्न लेकर के आए हैं। देखिए, प्रश्न आपको देखने में सरल लग रहा होगा, लेकिन जब आप एग्जाम में बैठते हैं तो यही प्रश्न जो है वो आपको कंफ्यूज करता है। तो कुछ सरल प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे, लेकिन ज़्यादातर प्रश्न ऐसे होंगे जो आपके दिमाग को चकरा सकते हैं। अगर आप अपने आप को history का किंग मानते हैं तो 10 में से 5 सवाल आपको सही करके बताने हैं और कमेंट बॉक्स में अपना नंबर ईमानदारी के साथ में लिखना है। आइए देखते हैं। इसका आंसर है सी, यानी कि ऋषभदेव जो है वो जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर कहलाते हैं। इन्होंने ही इसकी स्थापना की थी। आइए अतिरिक्त जानकारी आपको देते हैं जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर के बारे में। तो देखिए, जैन धर्म के जो मूल संस्थापक हैं एवं प्रथम तीर्थंकर जो है वो ऋषभदेव, या इन्हीं को आदिनाथ भी कहा जाता है। तो ऋषभदेव आदिनाथ का ही दूसरा नाम है, ठीक है। तो ऋषभदेव इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। आंसर नंबर सी इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, हेलियोडोरस का बेसनगर अभिलेख जो है वो किससे संबंधित है? ऑप्शन ए है बौद्ध धर्म से, ऑप्शन बी है ईसाई धर्म से, ऑप्शन सी है मुस्लिम धर्म से, या फिर ऑप्शन डी है भागवत धर्म से। एनटीपीसी 2020 का अभी जो एग्जाम हुआ है उसमें यह प्रश्न आया हुआ था। तो आइए देखते हैं इसका आंसर।
तो इसका आंसर है डी, यानी कि भागवत धर्म से हेलियोडोरस का जो बेसनगर अभिलेख है वो भागवत धर्म से संबंधित है। देखिए, एक यवन राजदूत था हेलियोडोरस, उसने क्या है, भागवत धर्म ग्रहण कर लिया था भारत में आने के बाद में। उसके बाद में वो उसने मध्य प्रदेश के विदिशा, जिसे पहले बेसनगर कहा जाता था, वहां पर एक गरुड़ स्तंभ की स्थापना करवाई थी, जिससे यह पता चलता है कि वह भागवत धर्म को मानता था। यानी भगवान श्री कृष्ण में उसका ज़्यादा अपना मतलब कि जो कहते हैं ना हिंदू, मतलब हिंदू धर्म की ओर उसका झुकाव ज़्यादा था और भगवान कृष्ण को वो बहुत मानता था, इसलिए उसने वहाँ पर बेसनगर में एक अभिलेख निर्माण करवाया था और गरुड़ स्तंभ का निर्माण करवाया था। विष्णु भगवान का वो पुजारी हुआ करता था। तो ऑप्शन डी यानी भागवत धर्म से संबंधित है आपका हेलियोडोरस। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, पाटलिपुत्र को किस शासक ने सर्वप्रथम अपनी राजधानी बनाया था? MPSI 2016 का यह प्रश्न है। ऑप्शन ए है अजातशत्रु द्वारा, ऑप्शन बी है कालाशोक द्वारा, ऑप्शन सी है उदयन द्वारा, या फिर ऑप्शन डी है कनिष्क के द्वारा। आइए इसका आंसर देखते हैं। तो इसका आंसर है सी, यानी कि उदयन ने जो है, यहाँ पर उदयन लिख गया, लेकिन उदयन जो है उसने पाटलिपुत्र को सर्वप्रथम अपनी राजधानी बनाया हुआ था। देखिए, पाटलिपुत्र की स्थापना जो है गंगा एवं सोन नदी के संगम पर हर्यक वंश के उदयन ने की थी और अपनी राजधानी जो है उसने पाटलिपुत्र को बनाया था। यहाँ पर स्थापना भी किसने की थी? उदयन ने ही, और कहाँ पर? गंगा एवं सोन नदी के संगम पर स्थापना की थी। और उदयन कौन से धर्म, कौन से मतलब वंश से है? तो हर्यक वंश से संबंधित रखता है उदयन जो है, और उसने जो है आपकी पाटलिपुत्र की स्थापना की थी और अपनी राजधानी भी बनाया था। तो उदयन इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, सी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, भद्रशाल किसका सेनापति था? ऑप्शन ए है चंद्रगुप्त मौर्य का, ऑप्शन बी है घनानंद का, ऑप्शन सी है पुष्यमित्र शुंग का, या फिर ऑप्शन डी है समुद्रगुप्त का। सीजीपीएससी यानी छत्तीसगढ़ पीएससी के मेंस में 2019 में यह प्रश्न आया हुआ है और आपको पता है छत्तीसगढ़ पीएससी का जो मेंस होता है उसमें भी ऑब्जेक्टिव टाइप ही प्रश्न आते हैं। तो यहाँ पर पूछा गया कौन, मतलब किसका यहाँ पर सेनापति था भद्रशाल। आइए इसका आंसर देखते हैं। आंसर आपने लगा लिया होगा। तो इसका आंसर है बी, यानी घनानंद का जो है सेनापति कौन हुआ करता था? भद्रशाल जो है घनानंद का सेनापति हुआ करता था। तो देखिए, घनानंद जिसे यूनानी लेखकों लेखकों ने अग्रमीज भी कहा है, भद्रशाल उसी का सेनापति था। तो आपसे पूछा जा सकता है कि किस एक राजा का उपनाम अग्रमीज हुआ करता था? तो घनानंद का ही उपनाम अग्रमीज हुआ करता था और यूनानी लेखकों ने उसे अग्रमीज की उपाधि दी थी। और सिकंदर जो है वो घनानंद के टाइम पर ही यहाँ पर आया हुआ था। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो निम्नलिखित में से कौन सिकंदर के साथ भारत नहीं आया था, यह आपसे पूछा जा रहा है। ऑप्शन ए है नियाकर्स, ऑप्शन बी है ऑरिस्टोबुलस, ऑप्शन सी है डाइमेकस, या फिर ऑप्शन डी कह रहा है सभी के सभी आए थे। एनडीए वन यानी जो एनडीए का एग्जाम होता है साल में दो बार होता है, तो एनडीए वन 2016 में यह प्रश्न आया हुआ था। नेशनल डिफेंस एकेडमी जो एग्जाम होता है, यहाँ से आप सीधे लेफ्टिनेंट की पोस्ट पर कम से कम जाते हैं। आइए इसका आंसर देखते हैं। तो इसका आंसर है सी, यानी जो डाइमेकस है वो सिकंदर के साथ में नहीं आया था, बाकी नियाकर्स उसका सेनापति था और अरिस्टोबुलस उसके घोड़े का नाम था। तो ये दोनों लोग यहाँ पर आए हुए थे, लेकिन जो डाइमेकस है वो नहीं आया था। तो डाइमेकस को किसने भेजा था, आइए देखते हैं।
तो डाईमेकस को सीरिया के राजा एंटियोकस ने बिंदुसार की राज्यसभा में भेजा था। कहां पर भेजा था? तो बिंदुसार की राज्यसभा में। और किसने भेजा था? राजा एंटियोकस ने। और कहाँ के, मतलब सीरिया के जो राजा थे राजा एंटियोकस, उन्होंने भेजा था। अब देखिए बिंदुसार को याद कैसे करेंगे? देखिए बिंदुसार का जो जन्म है वो इसलिए हुआ था कि जो बिंदुसार के जो माता थी वो मतलब कि विष से ग्रसित हो गई थी, तो इनके जन्म के समय उनकी मृत्यु हो गई थी। तो बिंदुसार को कैसे, तो बिंदुसार को उनकी माता के पेट में एक बिंदु के समान आकृति, मतलब बिंदु के समान छेद करके बिंदुसार को निकाला गया था, ठीक है। तो इसलिए इनका नाम क्या पड़ गया? बिंदुसार पड़ गया, यानी बिंदु से उत्पन्न हुआ हुआ जो है वो बिंदुसार है। साथ ही साथ में इसके माथे पर एक बिंदु के समान, मतलब जो उनकी माता को विष, मतलब विष का असर था वो इस, इसके ऊपर भी पड़ा और इसके माथे पर एक बिंदु के समान आकृति बन गई। तो इन दो वजह से बिंदुसार का नाम बिंदुसार पड़ा था। ये अतिरिक्त जानकारी थी जो हमने आपको दे दी। इन जानकारियों से आपको ये प्रश्न याद रहेगा कि जो डाईमेकस है वो सीरिया के राजा एंटी एंटियोकस ने बिंदुसार की राज्यसभा में भेजा था डाईमेकस को। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, इनमें से किस ग्रंथ में चंद्रगुप्त मौर्य का विशिष्ट रूप से वर्णन किया गया है? यूपीएसआई 2017 का प्रश्न है। ऑप्शन ए है भास, ऑप्शन बी है शूद्रक, ऑप्शन सी है विशाख दत्त और ऑप्शन डी है अश्वघोष। तो किस एक लेखक ने यहाँ पर अपने ग्रंथों में चंद्रगुप्त मौर्य का विशिष्ट रूप से वर्णन किया है? आइए देखते हैं इसका आंसर। तो इसका आंसर सी यानी विशाख दत्त ने अपने ग्रंथों में चंद्रगुप्त मौर्य का विशिष्ट वर्णन किया है। तो कौन से ग्रंथ में यहाँ पर वर्णन किया है उसकी भी जानकारी आपको होनी चाहिए। तो विशाख दत्त ने अपने जो उन्होंने विशाख दत्त ने जो लिखी है मुद्रा राक्षस में, तो चंद्रगुप्त मौर्य के विषय में विस्तृत सूचना प्राप्त होती है। यानी चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में मुद्रा राक्षस में बहुत सारी चीजें लिखी हुई हैं। और मुद्रा राक्षस के लेखक कौन है? तो विशाख दत्त जो है वो मुद्रा राक्षस के लेखक हैं। अभी एनटीपीसी की जो रेलवे का एग्जाम चल रहा है उसके एक शिफ्ट में यह प्रश्न आया था कि मुद्रा राक्षस की रचना किसने की है? तो विशाख दत्त ने मुद्रा राक्षस की रचना की। साथ ही साथ हम आपको एक बात और बता दें, हम रोज शाम को साढ़े चार बजे के समथिंग कम्युनिटी में एक प्रश्न पूछते हैं आपसे, उस प्रश्न का जवाब आपको देना रहता है, ऑप्शन टाइप होता है। तो जो भी उस प्रश्न का जवाब यहाँ पर कमेंट करके देता है उनका नाम जो है हम इस वीडियो के अंत में लेने वाले हैं उनके आंसर के साथ में, और आपको आंसर भी बताएंगे कि जो हमने कल प्रश्न पूछा था उसका सही आंसर क्या है। तो आप भी रोज शाम को साढ़े चार बजे वहां पर वोट किया कीजिए और अपना जो आंसर है वो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखा कीजिए। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, पाटलिपुत्र में स्थित चंद्रगुप्त का महल मुख्यतः किससे बना हुआ था? ये इकतालीसवीं जो है BPSC Bihar public service commission के एग्जाम में आया था, तो समझ लीजिए एग्जाम का लेवल क्या है, तो प्रश्न का लेवल भी उसी हिसाब से होगा। ऑप्शन ए है ईंटों का, ऑप्शन बी है पत्थर का, ऑप्शन सी है लकड़ी का, या फिर ऑप्शन डी है मिट्टी का। आइए देखते हैं इसका आंसर। तो यह है इसका आंसर, यानी कि लकड़ी का बना हुआ था चंद्रगुप्त का महल, जो मुख्यतः लकड़ी का बना हुआ था। तो ये जानकारी कहाँ से हमें प्राप्त होती है वो भी हम आपको बता देते हैं। देखिए, बिहार में बुलंदी बाग एवं कुमराहार में की गई खुदाई में मौर्य काल के लकड़ी के विशाल भवन का अवशेष मिला हुआ है, जिससे ये जानकारी मिलती है कि जो चंद्रगुप्त का महल था वो मुख्यतः लकड़ी का बना हुआ था। कहाँ पर? तो बिहार में बुलंदी बाग एवं कुमराहार में। बिहार यानी पाटलिपुत्र जो है वो बिहार में स्थित है। पटना का दूसरा नाम पाटलिपुत्र हुआ करता था।
तो बिहार में कहाँ पर बुलंदी बाग एवं कुमराहार में जब खुदाई की गई तो वहाँ पर एक विशाल भवन की यहाँ पर आकृति मिली है, जिसे बताया जाता है कि ये चंद्रगुप्त मौर्य का जो है चंद्रगुप्त का महल इसे बताया जाता है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न, भारत का प्रथम अस्पताल एवं औषधि बाग का निर्माण किसने करवाया था? mp patwari 2017 में यह प्रश्न आया हुआ, आपने ध्यान भी नहीं दिया होगा, लेकिन हाँ मध्य प्रदेश व्यापम यानी mp patwari भी ऐसे प्रश्नों को पूछ लेता है। बहुत जल्द हम mp police का एक मतलब पेपर टाइप का लेके आने वाले हैं, जिसमें ऐसे प्रश्नों को ही लेकर के आएंगे जो अजीबोगरीब प्रश्न होते हैं, जो आपको परेशान करते हैं कि ये प्रश्न कैसे कहाँ से आ गया। उन प्रश्नों को हम जो अभी तक पूछे गए उन सारे प्रश्नों को हम छांट करके आपके लिए लेकर के आने वाले हैं, जो आप में और दूसरों में यहाँ पर कॉम्पिटिशन क्रिएट करेंगे, आपको आगे बढ़ाएंगे। चलिए इस प्रश्न की बात कर लेते हैं। भारत का प्रथम अस्पताल एवं औषधि बाग का निर्माण किसने करवाया था? ऑप्शन ए है अशोक ने, ऑप्शन बी है चंद्रगुप्त मौर्य ने, ऑप्शन सी है भगवान महावीर ने, या फिर ऑप्शन डी है धन्वंतरी ने। तो आइए इसका आंसर देखते हैं। तो इसका आंसर है ए, यानी कि अशोक ने यहाँ पर भारत में प्रथम अस्पताल एवं औषधि बाग का निर्माण करवाया होगा। मुझे पता है आपको कंफ्यूजन इस बात को लेकर के हो रहा है कि फिरोज शाह तुगलक को यहाँ पर कहा जाता है कि औषधियों का निर्माण या फिर अस्पतालों का निर्माण करवाया था, लेकिन यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है सर्वप्रथम सबसे पहले किसने करवाया था? तो अशोक ने सबसे पहले यहाँ पर निर्माण करवाया था अस्पताल एवं औषधि बाग का, भारत में अशोक ने सबसे पहले निर्माण करवाया था। सम्राट अशोक युद्ध के लिए इतना प्रसिद्ध नहीं था जितना अपना एक धम्म विजेता एवं लोकहितकारी कार्यों के लिए प्रसिद्ध हुआ करता था, यानी लोकहितकारी कार्यों को ज़्यादा करता था। युद्ध युद्ध उसने युद्ध में त्याग कर दिया था, जैसा कि आपको पता है कलिंग का युद्ध हुआ था, उसके बाद अशोक ने कभी अपने हथियार नहीं उठाए थे। उसके बाद वो धम्म के मतलब कि अपने प्रचार प्रसार में लग गया था, धर्म के और लोकहितकारी कार्यों में लग गया था। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न है, अशोक ने बौद्ध होते हुए भी हिंदू धर्म की आस्था नहीं छोड़ी, इसका प्रमाण क्या है? आपको जैसे पता है पहले अशोक हिंदू धर्म से हुआ करता था, बाद में उसने बौद्ध धर्म को ग्रहण कर लिया था, लेकिन उसने हिंदू धर्म में आस्था नहीं छोड़ी थी। MPPSC मेंस 2016 में लिखने के लिए यह प्रश्न आया हुआ था। ऑप्शन ए है उसने कलिंग का युद्ध किया इस वजह से, ऑप्शन बी है देवनाम पियदस्सी की उपाधि की वजह से, ऑप्शन सी है सांची का स्तूप बनवाया, या फिर ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। MPPSC में यह प्रश्न लिखने के लिए आया हुआ था, पाँच नंबर या छह नंबर में शायद। तो देखिए इसका आंसर है बी, यानी कि देवनाम पियदस्सी की जब इसने उपाधि ले ली तो उससे यह पता चलता है कि अशोक ने बौद्ध होते हुए भी हिंदू धर्म में आस्था नहीं छोड़ी थी। तो देवनाम पियदस्सी की उपाधि की वजह से। बाकी कलिंग का युद्ध किया तो उससे कोई मतलब नहीं है। सांची का स्तूप इसलिए बनवाया था क्योंकि वो बौद्ध धर्म का ही प्रचार करना चाहता था। सांची का स्तूप जो है ये प्रश्न अभी आया हुआ है एनटीपीसी में कि सांची का स्तूप किस शहर के पास में स्थित है, तो मध्य प्रदेश के भोपाल के पास में यहाँ पर रायसेन जिले में सांची का स्तूप जो है स्थित है। आप बहुत भव्य इमारत है, आप चाहें तो देखने के लिए जा सकते हैं। तो बीस का बिल्कुल सही आंसर है देवनाम पियदस्सी उपाधि लेने की वजह से यह प्रतीत होता है कि अशोक ने बौद्ध धर्म ग्रहण करने के बाद में भी हिंदू धर्म में अपनी आस्था नहीं छोड़ी थी।
तो ये दस प्रश्न थे, आपने कितने सॉल्व किए, आपको कितने आए, कमेंट बॉक्स में अपना आंसर जरूर दीजिएगा। बाकी कम्युनिटी पोस्ट का आंसर करते हैं तो देखिए कम्युनिटी पोस्ट में हमने आपसे एक प्रश्न पूछा था कि कौन सा शहर जो है भारत का वर्तमान में सबसे स्वच्छ शहर है। आइए देखते हैं इसका आंसर क्या था। तो इंदौर जो है वो सबसे स्वच्छ शहर है भारत का वर्तमान में, यानी कि डी आंसर जो था जिसमें लिखा था गई भैंस पानी में, यानी कि नन ऑफ द एबव. तो इंदौर बिल्कुल सही आंसर है। बाकी बहुत से लोगों ने यहाँ पर ग्वालियर लगा दिया, पटना लगा दिया, तो ये सारे आंसर नहीं थे, इंदौर बिल्कुल सही आंसर था। तो किस किसने बिल्कुल सही आंसर दिया है, किस किसने बिल्कुल सही क्वेश्चन को पकड़ा है, आइए देखते हैं उनके नाम। तो ये हैं प्रशांत गुप्ता। सबसे पहले इन्होंने बताया कि फर्स्ट जो है उस पर इंदौर है, पोरसा के निवासी प्रशांत गुप्ता। उसके बाद अभिनय जाट जो है इंदौर नंबर वन, चार साल से बना हुआ है अभिनय जाट का यह कहना है। उसके बाद संजय तोमर किर्राज पोरसा से हैं, इन्होंने भी बताया है कि इंदौर जो है पहले नंबर पर स्थित है। उसके बाद धर्मेंद्र गुर्जर, इन्होंने भी बताया कि इंदौर जो है पहले स्थान पर है। और ये कान्हा त्रिपाठी हैं, इन्होंने भी बिल्कुल सही आंसर बताया, लेकिन उनका नाम इसमें नहीं आ पाया है। तो इंदौर बिल्कुल सही आंसर था। आप भी शाम को साढ़े चार बजे कम्युनिटी पोस्ट में अपना आंसर जरूर दीजिएगा। तो कल की वीडियो में रोज़ की रोज़ सुबह वीडियो आती है, आपका नाम भी इसी तरह आएगा। तो देखिए ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। डेली आपके लिए कुछ ऐसी वीडियो आती रहेंगी। और mp police जो है एग्जाम स्टार्ट मतलब एग्जाम फॉर्म भरना स्टार्ट हो गया है, तो तैयारी अभी से चालू कर दीजिए। और कुछ अलग थलग प्रश्न जो कि दूसरों से आपको अलग बनाएंगे, कंपटीशन में आपको आगे बढ़ाएंगे, उन प्रश्नों को हम बहुत जल्द लेकर के आने वाले हैं। तो जल्द ही मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।